नमस्कार दोस्तों, इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है। खबर क्या है, पहले अभी की बड़ी खबर हम आपको दिखा रहे हैं STG NEWS चैनल पर। खबर क्या है, पहले इस वक्त की खबर है, ब्रेकिंग न्यूज हम आपको दिखा रहे हैं। बिहार में दो लाख लोगों को सरकारी नौकरी मिलेगी। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर हम STG NEWS चैनल पर दिखा रहे हैं। ANM GNM के लिए खुशखबरी की लहर है, इससे अच्छी खबर नहीं हो सकती है। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं और ANM की आठ हजार आठ सौ तिरपन की अपडेट क्या है, इसके बारे में हम बात करेंगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रमेश कुमार है और आप STG NEWS चैनल देखना शुरू कर दें। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर हम तीन पॉइंट पर हम बेहद बात करने वाले हैं। बिहार में दो लाख लोगों की सरकारी नौकरी मिलेगी, ऐसा हम क्यों कह रहे हैं, इसके बारे में हम आपको अपडेट कराएंगे और ये भी बताएंगे सेकंड पॉइंट पे कि GNM ANM के लिए खुशखबरी की लहर है। अब जितने भी GNM ANM है, कोई भी घर पे नहीं बैठेगा। ये खबर आपको गुदगुदी पैदा कर देगा, खुद से आप झूम उठेंगे, कहीं पार्टी एंजॉय करने चले जाएंगे। इसलिए खबर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप जरूर इस खबर को देखिएगा। और तीसरा पॉइंट मैं बात करूंगा आपसे कि ANM के आठ हजार आठ सौ तिरपन की अपडेट क्या है और एक चौथा इंपॉर्टेंट जो हमने कमेंट बॉक्स में लगातार कमेंट हमारे पास आ रहे हैं उसके बारे में मैं बात करूंगा। जो रंजन सिंह है, मधेपुरा मेडिकल कॉलेज की लैब टेक्नीशियन की ज्वाइनिंग दो हज़ार उन्नीस से अभी तक पेंडिंग है, नहीं हो रही, इसके बारे में हम बात करेंगे। तो आज के यही न्यूज था और आपको हम बताने वाले हैं, इस पर आप जरूर संज्ञान लेकर ध्यान से देखिएगा, अपने फ्रेंड को जरूर शेयर कीजिएगा। अभी तक इस चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। आप लोग वीडियो तो देखते हो लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो, इसलिए STG NEWS चैनल भरोसे का चैनल है। आप अपने फ्रेंड में आज शेयर करके जरूर दिखा दीजिए कि ये हम जब आप शेयर करते हैं तो हमारी ताकत बढ़ती है और हमें विश्वास होता है कि जो हम कंटेंट दिखा रहे हैं उस पर बहुत अच्छा है, आप लोग उसको रुचि ले रहे हो, इंटरेस्ट ले रहे हो और सरकार तक ये बात पहुंचाने में हमें काफी मदद मिलती है। इसलिए हम ये भी कहेंगे कि टेलीग्राम का लिंक भी है, उसको भी आप जरूर फॉलो करें और हमें सीधा हमसे बात कर सकते हैं कोई भी डाउट्स हैं तो। आगे हम न्यूज में क्या है इसके बारे में हम बात करने वाले हैं। ये ऐसा हम क्यों कह रहे हैं, पहला पॉइंट हम बात करने वाले हैं, जैसा कि प्रदेश में कुछ ही दिनों में दो लाख लोगों की रोजगार मिलेगी, ये नौकरी मिलेगी, सरकारी नौकरी भी मिलेगी। इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं। ये तेजस्वी यादव का है पोस्ट, हम आपको STG NEWS चैनल पर दिखाएंगे और आप अपने फ्रेंड को शेयर कर दीजिए कि तकरीबन चाहे वो GNM है, ANM है या लैब टेक्नीशियन है, बीएससी नर्सिंग वाले या फिर आयुष वाले, तमाम लोगों के लिए एक खुशखबरी है। इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं। ऐसा क्यों कह रहे हैं, एक हमारे पास पोस्ट है, पोस्ट में सब कुछ क्लियर हो जाएगा कि आखिर ऐसा हम क्यों दावा कर रहे हैं। जैसा कि इस पोस्ट में देख सकते हो कि प्रदेश में कुछ ही दिनों में दो लाख लोगों को सरकारी नौकरी मिलेगी। इस वक्त की बड़ी खबर है, तेजस्वी यादव का पोस्ट है। अब लगातार तेजस्वी यादव अपने दावों को हमेशा प्रूव करते रहते हैं। जैसा कि यह खबर निकल के आ रही है राज, राज्य ब्यूरो पटना की तरफ से राजद नेता उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ने सोमवार को कहा है कि भाजपा का डर है कि दो हज़ार चौबीस में लोकसभा चुनाव को लेकर वह बात को भयभीत हैं। जैसे उनका कहना है कि दो हज़ार चौबीस में जो इलेक्शन है, सरकार अगर दो लाख लोगों को रोजगार दे देती है बिहार में तो उनका पैठ यानी जो आरडीजी है वो काफी स्ट्रांग हो जाएगी और बिहार में सत्ता में बनी रहेगी। आगे पोस्ट में वो कह रहे हैं कि तेजस्वी यादव ने कहा कि भाजपा को कुछ बड़ा डर है कि बिहार में महागठबंधन की सरकार कुछ ही दिनों में दो लाख लोगों की नौकरी देने वाली है और भाजपा ये भय से अगर बिहार को हो गया तो उनको दिक्कत हो जाएगी। इस वक्त हम बड़ी खबर आपको बता रहे हैं कि तेजस्वी यादव ने कहा है कि दूसरा बड़ा डर यह है कि बिहार में महागठबंधन की सरकार है, अगर कुछ ही दिनों में दो लाख लोगों की रोजगार दे अगर दे देते हैं तो भाजपा डर जाएगी अगर बिहार में ऐसा होता है तो। तो तेजस्वी यादव आगे भी कह रहे हैं कि बिहार को भी कम से कम दो करोड़ लोगों को रोजगार देने के वादा बीजेपी किया था, जो कि नाकाम रही है, जो वो भी उन्नीस लाख रोजगार बिहार में देने की बात की थी, लेकिन उसमें ऐसा नहीं हो पाया। तो ये एक बयानबाजी है, लेकिन इसमें फायदा हम ही लोगों का है, क्योंकि सरकार अगर दो लाख की नौकरी देती है तो कहीं ना कहीं ANM GNM लोगों के लिए खुशखबरी है। अब सेकंड पॉइंट की बात करते हैं कि जो GNM ANM के लिए खुशखबरी के लिए खबर कैसे है। ये पोस्ट से साफ साफ है कि सरकार अगर हम दो लाख लोगों को रोजगार देती है, उसमें GNM की जो है वैकेंसी पक्का आएगी। इस बात को आप गारंटी लिख लीजिए, बीटीएससी के तरफ से ही आएगी, परमानेंट की बात है। इसलिए कि तेजस्वी यादव हमेशा संविदा के खिलाफ रहे हैं, तो इसलिए इनको अब ये बात प्रूव करनी है कि अगर हम नौकरी दे रहे हैं तो हम परमानेंट नौकरी देंगे। इसलिए हम कह रहे हैं कि चाहे वो ANM की है, दस हजार सात सौ नौ वैकेंसियां अभी आपने देखी है, वो भी बीटीएससी के थ्रू थी, और GNM वाले लोग भी आप कयास लगा रखे हैं कि आखिर कब तक वैकेंसी आएगी। देखिए, हम तो पार्टिकुलर डेट नहीं बता सकते, लेकिन जिस तरह से तेजस्वी यादव रोजगार को लेकर एक्टिव है, तमाम पोस्टें उनके आ रही है, इसको देखकर लग रहा है कि सरकार कहीं ना कहीं पॉजिटिव मूड से अपना छवि सुधारने के चक्कर में पड़ी है। अगर छवि सुधर जाती है, रोजगार पर ही तेजस्वी सरकार बिहार में आई थी दस लाख रोजगारों को लेकर, कहीं ना कहीं वही उम्मीद लोगों के बीच अभी भी बरकरार है और इस कह रहे हैं कि तेजस्वी सरकार आखिर कब तक लोगों को रोजगार देगी। इसलिए हम कह रहे हैं कि GNM का हम कोई पर्टिकुलर डेट नहीं दे रहे हैं, हो सकता है कि अक्टूबर में आ जाए, नवंबर में आ जाए, दिसंबर में भी आ सकता है, लेकिन एक गारंटी है कि अगर जिस तरह से तेजस्वी सरकार हावी है, रोजगार को लेकर उत्सुक है, इंटरेस्ट दिखा रही है, इससे लगता है कि जरूर GNM की और ANM की परमानेंट वैकेंसियां आए। तीसरा अपडेट की हम तरफ चलते हैं, जो अपडेट ये है कि ANM की आठ हजार आठ सौ तिरपन का अपडेट क्या है। ये बहुत बड़ी खबर है, तमाम लोग ये हमसे क्वेश्चंस पूछते हैं, इसका अपडेट भी हमारे पास आ चुका है। सूत्रों के हवाले से खबर है कि आपकी जो ज्वाइनिंग है यानी नियुक्ति पत्र है, अगले महीने में यानी अक्टूबर के तक आपको मिल जाएगी, या लास्ट तक ये फाइनल है कि उसमें मिल जाएगी। इसके अंदर की खबर निकल के आ रही है कि आप लोगों का प्रोसेस चल रहा है, कभी भी आप लोगों की नियुक्ति आ सकती है। इसलिए फाइनल ये मान के चलिए कि अक्टूबर में आपकी ज्वाइनिंग पक्का हो जाएगी। इसलिए आप निराश मत हो, आप लोग खुशी मनाइए, आप लोगों का आप लोगों का जो नियुक्ति होना हंड्रेड परसेंट तय है।
अब चौथा पॉइंट है जो बेहद इंपॉर्टेंट है। एक महीने जो हमारे व्यूअर्स हैं वो लगातार कमेंट करते हैं, लगातार 10 दिनों से उनको कमेंट को हम फॉलो करते हैं। उसी कमेंट में से एक कमेंट है, रंजन सिंह कहते हैं कि मधेपुरा मेडिकल कॉलेज में लैब टेक्नीशियन की ज्वाइनिंग पर कोई अपडेट आई है क्या? देखिए, हम आपको बता रहे हैं रंजन जी, आप रेगुलर कमेंट करते हैं, हम इसका आप सम्मान करते हैं कि आप STG NEWS चैनल को इतना फॉलो करते हैं। हम जरूर कह रहे हैं कि आप इस चीज़ों को एकदम ज्वाइनिंग होगी, इसका इसलिए हम कह रहे हैं कि सरकार जब दो लाख लोगों को रोजगार दे रही है, कहने की वादा कर रही है स्वास्थ्य विभाग में लेकर या फिर शिक्षा विभाग में लेकर, दो ही ऐसे जगह है जहां पर वैकेंसियां काफ़ी है, तो आप लैब टेक्नीशियन के लेकर आप निश्चिंत रहें। जैसे ही कोई पुख्ता अपडेट आती है हम आपको जरूर बताएंगे, लेकिन इतना मान के चलिए कि आपकी भी जो ज्वाइनिंग जो है मधेपुरा मेडिकल कॉलेज में लैब टेक्नीशियन की जो ज्वाइनिंग बाकी है उसको जल्द से जल्द सरकार पूरा करेगी। इसलिए कि बिहार में स्वास्थ्य व्यवस्था की हालत खराब है, चाहे वो ANM के लेकर, GNM के लेकर या डॉक्टर की हो, चाहे स्पेशलिस्ट डॉक्टर की हो, तमाम लोगों की पोस्ट आने वाली है। जैसे कि आयुष वाले भी लगातार आवाज़ उठा रहे हैं, वो भी कह रहे हैं कि अगर देखिए सरकार कब तक हमारी ज्वाइनिंग देती है, अगर वो नहीं देते हैं तो हम कई तरह से आंदोलन के मूड में हैं। तो सरकार को कई तरह के संकेतिक दे रहे हैं कि एक्चुअली सरकार जल्द से जल्द इसके बारे में सोचे और हम लोगों की आयुष डॉक्टर की भी ज्वाइनिंग बिहार में जल्द से जल्द कराई जाए। इसलिए कि मोदी सरकार जानते हैं कि आयुष को लेकर काफ़ी सीरियस है, इसलिए कि ये लोग होम्योपैथिक दवा के देते हैं और सरकार इसको बढ़ावा दे रही है। तो अगर बढ़ावा दे रही है तो ऑब्वियस सी बात है कि सरकार को इसके बारे में सोचना चाहिए और जल्द से जल्द बिहार में आयुष डॉक्टरों की भी बहाली करानी चाहिए। तो आज के न्यूज में ही है, वक्त हो गया है विदा लेने का। दे देना तमाम खबरों के लिए बने रहिए STG NEWS चैनल के साथ। अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो इस पेज को लाइक कीजिए और टेलीग्राम का लिंक है उसको भी आप फॉलो करिए और अपने फ्रेंड को इस वीडियो को शेयर करके बता दीजिए। व्हाट्सएप ग्रुप में तमाम जगह टेलीग्राम पर आप शेयर करके सभी लोगों को बताइए कि दो लाख रोजगार तेजस्वी यादव ने वादा किया है, वो फुलफिल करने जा रहे हैं।